तो गाइस आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आने वाली नई Rajdoot के बारे में। जी हाँ भाई, जो कि आपको ओल्ड वाले लुक्स एंड फीचर के साथ वापस से देखने को मिल जाएगी। लेकिन भाई जो गाड़ी का इंजन होगा वो आपको BS6 कंप्लायंट देखने को मिल जाएगा। तो भाई वीडियो को आप लोग पूरा ज़रूर देखना भाई, क्योंकि आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है इस वीडियो में। और भाई जो Rajdoot है, इस गाड़ी में जो है भाई पहले आपको मिल जाता था इंजन 173 cc का भाई, जो कि ये गाड़ी उस टाइम पे बहुत अच्छी सेल फिगर लाती थी। तो आज जो है भाई आपको हम इसी बारे में सारी इन्फॉर्मेशन देने वाले हैं कि भाई आपको Rajdoot कब तक इंडिया में देखने को मिलेगी, प्राइस फीचर क्या रहने वाले हैं। तो भाई गाड़ी का जो इंजन था वो आपको मिलता था 173 cc का भाई, जो कि अभी भी आपको वही इंजन मिलेगा। और ये गाड़ी लगभग आपको 15 bhp का पावर देगी और लगभग आपको 13 एनएम का टॉर्क देखने को मिल जाएगा। माइलेज जो है भाई वो आपको लगभग 45-40 का मिलेगा और जो Top Speed होगी वो आपको 115 के आसपास तक का मान सकते हो Rajdoot में। बाकी जो है गाड़ी में आपको फुल मेटल बॉडी देखने को मिल जाएगी, जो कि यार भाई बहुत ही मजबूत रहने वाली है भाई। लेकिन भाई मेरे मन में एक डाउट था कि Rajdoot को सिर्फ यूज करते हैं दूध वाले। खैर भाई वो सब मजाक की बात है, लेकिन मुझे ऐसा लगता था भाई। आपकी क्या राय थी बचपन में Rajdoot को लेके, वो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। बाकी जो है भाई Rajdoot में जो है ना आपको मिलेंगे दो वेरिएंट, एक आएगा एलॉय व्हील और एक आएगा स्पोक व्हील। बाकी जो है भाई सिंगल डिस्क और सिंगल चैनल ABS कंपलसरी रहेगा, क्योंकि भाई ये गाड़ी 150 cc की ऊपर की है तो भाई रहना बनता है सिंगल चैनल ABS। बाकी जो है गाड़ी में आपको मिलेगा टैंक, वही पुराना वाला भाई, जिसपे कि आपको टचअप मिल जाएगा क्रोमिंग का। और भाई टैंक आपको फुल मिलेगा मेटल भाई। गाड़ी में आपको मिल जाएगा फुल मेटल का मिडगार्ड, जो कि आपको काफ़ी ग्लॉसी पेंट स्कीम के साथ देखने को मिलेगा। साथ ही भाई गाड़ी के जो पैनल्स होंगे साइड वाले, वो भी आपको पूरा मिलेंगे मेटल के भाई, जो कि आपको काफ़ी ग्लॉसी मिल जाएंगे। और भाई वो पैनल बहुत ही बड़ा है, वो आपने ऑलरेडी भाई बहुत सी गाड़ियों को अपने सामने देख रखा होगा बचपन में। साथ ही गाड़ी में आपको मिल जाएगा राउंड शेप में हेलोजन का हेडलाइट, हेलोजन के इंडिकेटर भाई, जो कि हेलोजन के जो इंडिकेटर्स हैं वो भी आपको राउंड शेप के ही मिलेंगे। और गाड़ी की जो टेल लाइट होगी वो भी आपको हेलोजन की मिलेगी, जो कि राउंड शेप में कंपनी प्रोवाइड करा देगी। गाड़ी में जो है भाई आपको मिल जाएगा एक ही में किक, और भाई वही पेडल काम करेगा ब्रेक में भी और वही काम करेगा गियर में भी। यानी कि भाई ओल्ड वाला सेम इंजन लॉन्च किया जाएगा भाई, जो कि BS6 कंप्लायंट रहेगा, E20 फ्यूल को सपोर्ट करेगा। बाकी जो गाड़ी भाई होगा मीटर कंसोल, वो आपको फुली एनालॉग देखने को मिल जाएगा भाई। गाड़ी में आपको सिंगल पीस में चॉपर में हैंडल बार्स मिल जाएंगे और जो गाड़ी की सीट होगी वो आपको काफ़ी अच्छी मिल जाएगी, कंफर्टेबल भाई, जो कि सिंगल पीस में प्रोवाइड कराए कंपनी। और इसका जो ग्रैब रेल होगा वो भी आपको मिलेगा लोहे का, जो कि भाई स्टील वर्क में रहेगा। और गाड़ी में जो है भाई लगभग आपको चार कलर देखने को मिल सकते हैं, रेड, ब्लैक, वाइट और ब्लू। तो भाई कुछ ऐसे कलर स्कीम लॉन्च किए जाएंगे।
बाकी जो है आगे आपको मिल जाएगा सस्पेंशन टेलीस्कोपिक का, पीछे आपको मिल जाएगा ट्विन शॉक एब्जॉर्बर। और इसका भाई जो चैन सेट होगा वो भाई अपोजिट साइड होगा, जो कि आपको पता होगा भाई जैसे पहले आता था बुलेट में तो कुछ वैसा ही होगा। और इसका जो प्राइस होगा भाई ना वो आपको लगभग मिल जाएगा ऑन रोड एक लाख पचास हज़ार रुपये के आसपास तक का। और भाई जो Rajdoot है ये आपको वापस से मिल जाएगी आने वाले अगस्त के महीने में। और भाई ये गाड़ी आपको रॉयल इनफील्ड के शोरूम में कोलैबोरेशन के साथ देखने को मिल सकती है भाई। रॉयल इनफील्ड जावा येज़दी तो भाई कोई भी शोरूम अलग है नहीं, ये सब जो है भाई एक ही शोरूम के चट्टे बट्टे, तो भाई आपको Rajdoot भी इसी शोरूम के अंदर देखने को मिल जाएगी। बाकी भाई आपकी क्या राय है Rajdoot की, तो भाई वो आप कमेंट डाउन ज़रूर करना। बाकी यार ये गाड़ी जो है भाई ना फीचर्स के लिए नहीं थी भाई, साउंड के लिए थी। और भाई वही रुतबा था पहले का, तो भाई पहले बाइकें कम हुआ करती थी तो भाई रुतबा था, लेकिन आज के टाइम पे भाई इस गाड़ी को तो कूड़े में बहाया गया। मैंने बहुत जगह ऑलरेडी देख रखा है, लेकिन भाई लोगों को आज भी ओल्ड वाली चीज़ें पसंद आ जाती हैं भाई, उसका तो हम कुछ कर नहीं सकते। खैर जो भी आएगा भाई अच्छा ही आएगा। तो भाई जो वीडियो है लाइक कर देना। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, बाय।